बाभन जी के चूड़ा और यादव जी के दही, ये कहावत Facebook पर खूब घूम रहा है। तेजस्वी यादव द्वारा बनाए जा रहे नए जातीय समीकरण को लेकर चर्चा खूब तेज है और उसी से जुड़ी हुई एक नई तस्वीर भी सामने आई है, जिसमें भूमिहार ब्राह्मण एकता मंच के आशुतोष कुमार नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव को भगवान परशुराम के जयंती के अवसर पर कार्यक्रम में शामिल होने के लिए निमंत्रण पत्र दे रहे हैं और नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव उस निमंत्रण पत्र को सहर्ष स्वीकार भी कर रहे हैं। भगवान परशुराम की जयंती पर तेजस्वी यादव को बतौर मुख्य अतिथि आमंत्रित किया गया है और सबसे खास बात है कि आशुतोष कुमार ने नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव के साथ फोटो डालते हुए लिखा कि आपने हमारे समाज को सम्मान दिया तो हमारा भी फर्ज बनता है कि हम आपको सम्मान दें। इसका सीधा सा मतलब है कि तेजस्वी यादव ने भूमिहार समाज को सम्मान दिया तो भूमिहार समाज भी तेजस्वी यादव को सम्मान देगा और इस नए बनते बिगड़ते समीकरण की खूब चर्चा हो रही है। तेजस्वी यादव के सम्मान में ब्रह्मऋषि स्वाभिमान मंच कभी कार्यक्रम कराता है तो तेजस्वी यादव उस कार्यक्रम के मंच पर पहुंचते हैं और वहां से पूरे जन समुदाय को संबोधित भी करते हैं। Facebook पर एक कहावत घूम रहा है जिसके बारे में हमने बताया कि बाभन जी के चूड़ा और यादव जी के दही, मतलब कि भूमिहार और यादव और अपना चूड़ा और दही लेकर एक साथ हो गए हैं या हो रहे हैं। अब नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं हमारा विशेष कार्यक्रम एक्सप्लेनर। भूमिहार ब्राह्मण एकता मंच की आशुतोष कुमार की तरफ से Facebook पर नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव के साथ फोटो डालते हुए लिखा गया है कि धन्यवाद तेजस्वी जी, आपने हमारे समाज को सम्मान दिया है, अब हमारा भी फर्ज बनता है कि हम आपको सम्मान दें। आपने दोस्ती का हाथ बढ़ाया है तो हमारा भी फर्ज बनता है कि आपका हाथ पकड़कर आपको बिहार के मुख्यमंत्री की कुर्सी तक पहुंचाएं। आपको हम भगवान परशुराम की जयंती पर बतौर अतिथि आमंत्रित करते हैं। इसमें आशुतोष कुमार ने बहुत सारी चीजें लिखी हैं। आशुतोष कुमार खुद को भूमिहार समाज का एक, ने, एक, एक नया नेता मान रहे हैं और खुद को भूमिहार समाज का सबसे बड़ा नेता बनने की ओर कोशिश में लगे हैं कि हम बन जाएं। और उन्होंने तेजस्वी यादव से मुलाकात करते हुए लिखा कि आपने हमारे समाज को सम्मान दिया, यानी कि आपने भूमिहार समाज को सम्मान दिया है, तो अब भूमिहार समाज का फर्ज बनता है कि आपका हाथ पकड़कर आपको मुख्यमंत्री की कुर्सी तक पहुंचाए। और पिछले कुछ समय में लगातार इस बात की चर्चा भी हो रही है कि तेजस्वी यादव इसी कोशिश में लगे हैं कि किसी भी प्रकार से भूमिहार और यादवों को एक साथ लाया जाए, जिससे कि एक नया मजबूत गठजोड़ समीकरण तैयार हो सके।
आगे आशुतोष कुमार ने लिखा है कि बाभन जी के चूड़ा, यादव जी के दही, दोनों भाई मिलब तब होई बिहार सही। माने कि भूमिहार अपना चूड़ा लेकर आएगा, यादव जी के पास दही है, और दोनों जब मिल जाएंगे तब बिहार को सही किया जाएगा। और सही कैसे होगा तो नीतीश कुमार और भारतीय जनता पार्टी की सत्ता से विदाई होगी और तेजस्वी यादव को मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बिठाया जाएगा, तब जाकर अब बिहार सही हो पाएगा, बिहार बच पाएगा। यह बात भूमिहार ब्राह्मण एकता मंच के आशुतोष कुमार कह रहे हैं। आशुतोष कुमार वैसे भी भारतीय जनता पार्टी का मुखर होकर विरोध करते रहे हैं, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी भूमिहार समाज के नेताओं को आगे नहीं बढ़ाती है, ऐसा उनका आरोप है। और भूमिहार ब्राह्मण एकता मंच के समस्त जो भी कार्यकर्ता हैं, पदाधिकारी हैं, नेता हैं, वे यह आरोप बार बार लगाते रहे हैं कि भूमिहार समाज हमेशा से भाजपा के पीछे चलता रहा है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने कभी भूमिहार के नेताओं को आगे नहीं बढ़ने दिया या जो नेता आगे बढ़ते हैं उनको किनारे कर दिया जाता है। भगवान परशुराम की जयंती पर बतौर मुख्य अतिथि तेजस्वी यादव को बुलाया जा रहा है और आज तक राजद के किसी नेता के बारे में इस प्रकार की चर्चा नहीं होती थी और भारतीय जनता पार्टी के नेताओं का यह मंच होता था कि वे भगवान परशुराम की जयंती के अवसर पर शामिल हों, भूमिहारों का कोई कार्यक्रम है तो वहां पर वे नेता शामिल होते थे और बढ़ चढ़कर भाजपा का झंडा दिखता था। लेकिन अब समीकरण बदल रहा है, नया दौर शुरू हो रहा है, जहां तेजस्वी यादव भूमिहारों से करीबी बढ़ा रहे हैं तो भारतीय जनता पार्टी के नेता अभी चुप्पी साध कर सब कुछ देख रहे हैं, क्योंकि उनको अपने पिछड़े वर्ग के वोटरों का भी डर है। बाकी तेजस्वी यादव अपने यादव वोटरों को समझा रहे हैं और जिस प्रकार से पटना में मास्टर कार्तिक की जीत हुई है वह बताने के लिए यह काफी भी है कि कहीं ना कहीं यादव वोटरों को बात समझ में भी आ रही है, यादव जनप्रतिनिधि जो पंचायत स्तर के हैं उनको यह बात समझ में भी आई है। बाकी भारतीय जनता पार्टी की नींद निश्चित तौर पर हराम हो रही होगी। इधर एमएलसी चुनाव में भूमिहारों पर दाव लगाना सफल हो गया है, क्योंकि राष्ट्रीय जनता दल के छह एमएलसी जीतकर सदन में पहुंचे हैं, जिनमें से तीन भूमिहार जाति से ताल्लुक रखते हैं। बाकी अब आगे भूमिहार ब्राह्मण एकता मंच और राष्ट्रीय जनता दल की नजदीकी, भूमिहारों का अलग अलग जो जो सामाजिक कार्यक्रम, जो सामाजिक जो संगठन है, उनकी तेजस्वी यादव से नजदीकी क्या नया समीकरण बनाता है, इस पर हमारी नजर बनी हुई है। आगे जिस प्रकार की जानकारी आएगी, जिस प्रकार का नया अपडेट आएगा, उसे हम आप तक पहुंचाएंगे। फिलहाल इस वीडियो को हम यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो को शेयर कीजिएगा और अगर Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कर लीजिए तथा अगर Youtube पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर बहुत जल्द अगले वीडियो में। कैमरे के पीछे खड़े हूं प्रकाश और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।